Please subscribe to my channel RKS Studies and also press the bell icon to get the notification instantly whenever I upload a new video on my YouTube channel.
And welcome to my channel RKS Studies. Accountancy and book keeping का जो टॉपिक चल रहा है उसमें एक सब टॉपिक आता है ACCOUNTING EQUATIONS AND JOURNAL। इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि पीछे की वीडियोस में जो हमने ACCOUNTING TERMS के बारे में डिस्कस किया ना, जब तक उसका नॉलेज नहीं है तो इसको पढ़ने का कोई फायदा नहीं है। उसका नॉलेज होगा क्योंकि टर्म्स यहाँ यूज होनी है, तो जब तक उन टर्म्स के बारे में अच्छे से कंसेप्ट नहीं होगा तब तक ACCOUNTING EQUATION क्या होती है समझ नहीं आएगा। इसलिए प्लीज़ आप पिछले लेक्चर्स को एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। तो चलो आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं।
हमारा आज का टॉपिक रहेगा ACCOUNTING EQUATION क्या होती है। ओके, ACCOUNTING EQUATION के लिए देखो हमने पीछे जो लेक्चर्स हमने पढ़े ना उसमें आ, हमने कुछ टर्म्स पढ़ी थी। कैपिटल क्या होता है, लायबिलिटीज़ क्या होती है, एसेट्स क्या होते हैं। ओके, उन्हीं के रिलेटेड अब उनका कंसेप्ट होने पर ही हमें पता चलेगा कि एक ACCOUNTING EQUATION किसको कहा जाता है। ओके, क्या है ये ACCOUNTING EQUATION, इसका पता तभी हमें चलेगा जब हमारे पास नॉलेज होगा किसका, इन सब टर्म्स का जो हमने पीछे पढ़ चुके हैं हम। ओके, तो अब ये ACCOUNTING EQUATION है क्या? ACCOUNTING EQUATION जो है ना वो सिग्निफाई करती है कि बिजनेस का जो एसेट है ना वो हमेशा इक्वल होता है टोटल लायबिलिटीज कितनी है और कैपिटल कितना है, यानी कि ऑनर्स की इक्विटी कितनी है, यानी कि जो ऑनर है, मालिक है, बिजनेसमैन है, उसने कितना इन्वेस्ट किया प्लस लायबिलिटीज, लायबिलिटीज मतलब उसको कितना चुकाना है। हो सकता है उसने लोन लिया हो, हो सकता है कि उसने लोन लिया हो तो वो लोन का पैसा चुकाएगा ना, उसके लिए तो लायबिलिटी हुई। ये हमने पढ़ा था ना कि जब भी फ्यूचर में हम पेमेंट करें तो वो है हमारे लिए लायबिलिटी वो पेमेंट, और जब भी हमें फ्यूचर में कुछ मिले वो है हमारे लिए एसेट, जो हमें फ़ायदा दे वो है एसेट, जिससे हमें नुकसान मिल जाए तो वो है हमारे लिए लायबिलिटी। ओके, अब इसके बाद क्या है कि वो इक्वेशन जो एसेट, लायबिलिटी और कैपिटल के बीच में रिलेशन बताती है ना, उसी को ACCOUNTING EQUATION कहा जाता है। ACCOUNTING EQUATION A is equal to L plus C। क्या है ये? ए है एसेट, एल है लायबिलिटी और सी है कैपिटल। इन तीनों के बीच में ये जो रिलेशन है, अच्छा ये A is equal to L plus C है, इसको हम लिख सकते हैं जब A is equal to L plus C, मतलब हमें पता है कि ये मैथमेटिकल इक्वेशन है, इसलिए जब भी लेफ्ट साइड से हम कोई नंबर राइट साइड ले जाते हैं या फिर राइट से लेफ्ट ले आते ना तो उसके साथ जो सिंबल होता है ना, जैसे प्लस है तो वो माइनस में होगा, जो माइनस है वो प्लस में होगा। ओके, तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि एल प्लस का है, माइनस का तो है नहीं, इसलिए ये इक्वेशन ऐसी भी बन सकती है, A minus L is equal to C बन सकती है। ओके, पता चला A minus L equal to C. ये तो एक बात रही, हो सकता है प्लस का सी हम लेफ्ट साइड लेके वो एक इक्वेशन पूछ, क्योंकि क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे, बोलेंगे कि कौन सी ACCOUNTING EQUATION है इसमें से, तो हमें बतानी पड़ेगी ना। देखो लेफ्ट राइट तो हम कर सकते हैं ना, लेफ्ट से राइट ले जाओ तो उस, उसका साथ का जो साइन है प्लस का है तो माइनस कर दो, माइनस का है तो प्लस कर दो, तो हो गया ना इक्वेशन। यही होती है balance equation, sorry ACCOUNTING EQUATION यही होती है। तो अब कैपिटल एसेट और लायबिलिटीज के बीच में तो हमें पता चला और रिलेशन भी पता चल गया, ACCOUNTING EQUATION भी पता चली। एक बात और बताना चाहता हूं, यही एसेट, लायबिलिटी और कैपिटल यूज होते हैं हमारी एक और टर्म में जो है हमारे पास बैलेंस शीट। क्या है वो? वो है बैलेंस शीट। तो बैलेंस शीट क्या होती है इसके बारे में भी आपको बताता हूँ। बैलेंस शीट अपने पास रिकॉर्ड रखती है, अपने पास रिपोर्ट रखती है सारे के सारी लायबिलिटीज़ की, सारे के सारे एसेट्स की, और क्या है कैपिटल, ये सारा रिकॉर्ड, ये सारे की सारी रिपोर्ट अपने पास में रखती है। तो बैलेंस शीट हुई ना, बैलेंस शीट पता चला ना, जिसके अंदर वो सारी चीज़ें रिकॉर्ड हों कि हमारे एसेट्स कितने हुए, हमारी लायबिलिटीज़ कितनी हैं, ये सब बैलेंस शीट में ही पता चलता है हमें। ओके, तो बैलेंस शीट में कौन से कंपोनेंट यूज हुए? वही एसेट, वही लायबिलिटी और वही कैपिटल। तो कंपोनेंट हो गए ACCOUNTING EQUATION और इसमें सेम, इसलिए कभी कभार ACCOUNTING EQUATION को एक और नाम से भी जाना जाता है, इसको कहा जाता है बैलेंस शीट इक्वेशन। ये भी याद रखिएगा। ओके, ACCOUNTING EQUATION या बैलेंस शीट इक्वेशन। यहां तक तो क्लियर हुआ, यहां तक क्लियर, यहां तक बिल्कुल क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं। ये देखिए, ये यहाँ पे ना, यहाँ पे कुछ टर्म्स दी हुई हैं, ये फर्स्ट सेकंड, हाँ, A minus L is equal to C, कोई बात नहीं है, एल को राइट से लेफ्ट ले गए, अच्छा A minus C is equal to L, कोई बात नहीं, सी को राइट से लेफ्ट ले गए, तो क्या फर्क पड़ा? ओके, फर्क नहीं पड़ा ना, यही है बैलेंस शीट इक्वेशन। ओके, तो यहां तक हमने पढ़ लिया। बैलेंस शीट इक्वेशन की हमने बात की थी, तो ये रहा बैलेंस शीट इक्वेशन। क्या होती है ये? ये रिलेशनशिप बताती है कंपोनेंट्स किस, कौन कौन से, कौन कौन से कंपोनेंट्स बैलेंस शीट में होते हैं, लायबिलिटी, एसेट और कैपिटल।
हमने इसके बारे में अच्छे से डिटेल में पढ़ लिया। अब अभी तक हमने जाना कि balance sheet, balance sheet equation और ACCOUNTING EQUATION में क्या फ़र्क है। अब हम आ, देखो, जब कोई बिजनेस की बात आती है ना तो उसमें लेन देन तो होता है, पैसा आता है पैसा जाता है, फ़ायदा मिलता है नुकसान भी होता है कभी कभार। ओके, तो वो ट्रांजैक्शन हर रोज़ की क्या क्या लेन देन किस तरह से रहा उसको एनालाइज करना ये भी ज़रूरी है ना। तो चलो कुछ एग्जांपल्स के साथ हम आपको बताते हैं कि किस तरह से ट्रांजैक्शन का एनालिसिस किया जाता है। ओके, तो सबसे पहले देखो, अगर हमने कभी बैंक में, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में मान लो कि हमने अपना अकाउंट ओपन किया, बैंक अकाउंट, और four lakh eighty thousand rupees उसमें डिपॉजिट भी कर दिए। ओके, तो अब क्या, अब इसको हमने एनालाइज करना है मान लो। ओके, हमने एनालाइज किस तरह से करना है कि ट्रांजैक्शन ये जो हुई ना, इसने हमारा बैंक का जो बैलेंस था उसको इंक्रीज कर दिया। पहली बात इंक्रीज कर दिया ना, हमारा इस ये जो ट्रांजैक्शन हुई इसने कैश जो बैंक में था वो बढ़ेगा ही ना भाई, पैसा जमा हुआ है, पैसा डिपॉजिट करवाया तो वो बैंक बैलेंस बढ़ गया। ओके, लेकिन कुछ कम भी तो हुआ, हमारे पास जो था ना पैसा उसमें से पूरे फोर लाख एटी थाउजेंड जो हमने बैंक में डिपॉजिट करवाए वो हमसे चले गए। ओके, हैं वो हमारे ही एसेट है हमारे लिए, हमें कुछ इंटरेस्ट देगा वो, कुछ परसेंट इंटरेस्ट के साथ वो पैसा हमारे वापस आएगा, लेकिन हमसे चला गया, डिक्रीज हुआ वो हमारी पॉकेट से। ओके, यहाँ पे हमारे लिए वो डिक्रीज हो गया कैश फोर लाख एटी थाउजेंड का जितना हमने बैंक में डिपॉजिट किया, बैंक बैलेंस बढ़ गया, इंक्रीज हो गया ट्रांजैक्शन का, ये हमने एनालिसिस कर दिया। अब अगर ऐसा होता है, दूसरा पढ़ते हैं कि दूसरा स्टेप में है कि देखो हम मान लो कि सिक्सटी थाउजेंड का फर्नीचर लाते हैं, फर्नीचर लाया हमें बेनिफिट देगा, बिल्कुल एसेट है देखो, और जब हमने साठ हज़ार का सिक्सटी थाउजेंड का फर्नीचर लाया और उसी दिन कैश भी जो सॉरी चेक भी जो है इशू हो गया उसी दिन। अब इस बात को किस तरह से हम एनालाइज करेंगे, इस ये जो ट्रांजैक्शन हुई ना, हमने फर्नीचर खरीदा ना साठ हज़ार रुपये का और चेक भी हमें मिल गया, सॉरी चेक, हाँ बिल्कुल चेक जो है हम उसी दिन इशू हो गया। तो इसको एनालाइज करने के लिए हम क्या करेंगे, इस ट्रांजैक्शन को एनालाइज करते हैं। देखो ये जो ट्रांजैक्शन है ना, इससे फर्नीचर तो हमारा बढ़ेगा ही, फर्नीचर खरीद के लाओगे तो फर्नीचर बढ़ेगा ना, ऑब्वियसली बढ़ेगा, और एसेट है क्योंकि बढ़ेगा हमें फ़ायदा ज़्यादा देगा, तो फ्यूचर में जो चीज़ बेनिफिट देती है ना हमेशा वो एसेट होती है, इतना तो हम जानते हैं।
अब लेकिन बैंक बैलेंस जो था ना हमारा, उसमें से सिक्सटी थाउजेंड डिक्रीज हो गया। ऑब्वियसली होगा, जब पैसा निकलवाओगे तो पैसा कम ही होगा। एनालाइज हमने किया कि सिक्सटी थाउजेंड बैंक से डिक्रीज हुआ, फर्नीचर हमारा इंक्रीज हुआ, तो एसेट ही है। एसेट क्यों है? क्योंकि आपने फर्नीचर खरीदा ना, तो जो हमें फ्यूचर में बेनिफिट देगा, तो एसेट है। ओके, अब मान लो कि हमने कुछ मशीनरी लाई है एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये की। ओके, एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये की मशीनरी लाई है, पैसा दिया नहीं दिया अभी मैंने ये बात नहीं कही, मशीनरी लाई है एक लाख पच्चीस हज़ार की, कुछ मशीन्स लाई है। और अब अगर हम यहाँ पे बात करें ना कि हमने दस हज़ार रुपया उस आदमी को, उसका नाम है रामजी लाल, उसको कैश पे कर दिया मैंने टेन थाउजेंड, मशीनरी लाई एक लाख पच्चीस हज़ार, one lakh twenty five thousand की, उसमें से मैंने टेन थाउजेंड उसको एडवांस में दे दिए। अब मुझे बताओ मैंने और भी तो देने हैं, मशीन तो लाई है ना, मशीन मेरे लिए एसेट है, लेकिन कुछ आपको पता है यहाँ पे मेरे लिए लाइबिलिटीज़ भी है। क्या लाइबिलिटी है? देखो one lakh twenty five thousand मैंने टोटल लिया, अब इतने की मशीनरी लाई है, टेन थाउजेंड उसको दिया है, बाकी तो मेरे लिए लाइबिलिटी है ना, जो फ्यूचर में मुझे पेमेंट करनी है उसको, मेरे से पैसा जाएगा ना फ्यूचर में, तो इसलिए वो लाइबिलिटी है मेरे लिए। और वो है वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड की, क्या होगी वो मेरे लिए एक लाइबिलिटी है। लेकिन यहाँ देखिए डिक्रीज हो गया ना कैश भी, टेन थाउजेंड रुपीज़ जो है वो डिक्रीज भी तो हुए दूसरी साइड। जब हमने एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये लिए, एडवांस में दस हज़ार दिए, एक लाख पंद्रह हज़ार हमें और देने हैं जो कि लाइबिलिटी है। यहाँ तक समझ आया? तो ये एनालिसिस है कि रामलाल जी जिनको हमने और पैसा देने हैं हमारे लिए, वो क्या, देखो उनको क्या बोलेंगे, उनको बोलेंगे क्रेडिटर। हम कौन हुए? हम तो डेबिटर, क्योंकि हमने पैसा देना है, उनने पैसा लेना है, हमसे चीज़ जाएगी, लाइबिलिटी कहलाएगी, उनको मिलेगा एसेट कहलाएगा। ओके, तो यहाँ तक मुझे लगता है क्लियर है, यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। फिर भी अगर कहीं से समझ नहीं आई ना, कोई स्टेप क्लियर नहीं हो रहा, तो आप ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट करके। ओके, अब नेक्स्ट लेक्चर में हम एक और topic book keeping and accountancy and book keeping के रिलेटेड लेके आएंगे। ओके, तो तब तक के लिए गुड बाय।